हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। तो बच्चों आज आपका ये एक विशेष सेशन होने वाला है, आप इसे पूरा एंड तक देखना, ध्यान से देखना। क्लास 6 के एनसीईआरटी मैथमेटिक्स हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले बात करेंगे इंटरनेशनल और indian number system के बारे में। स्क्रीन पर आपको कुछ इमेज स्लाइड हो रही होंगी, आप समझ रहे होंगे ये क्यों दिखा रहे हैं, इसका क्या मतलब है। तो आज मैं आपको यही पढ़ाने वाला हूँ, आप ध्यान से देखो, पूरा एंड तक इस क्लास को देखना, ठीक है। चलिए देखिए साथियों, जैसे कि हमारे यहाँ कोई चीज़ होता है तो हम लोग उसकी काउंटिंग करते हैं ना, indian number system में ना, मतलब गिना जाता है, जैसे लाख में, हज़ार में, 100, 200 में, ऐसे ही गिनते हैं ना। लेकिन जो विदेशों में है, जैसे अमेरिका हो गया, चाइना हो गया, जापान हो गया, और भी अदर कंट्री में एक प्रकार से अगर बात करें इंटरनेशनल लैंग्वेज में, तो वहाँ पे लाख नहीं बोला जाता है। कि जैसे मान लीजिए अभी हाल ही में भाई महामारी जो आई है, इसमें कहते हैं कि वहाँ पे हमारे यहाँ के लोग बोलते हैं कि अमेरिका में 10 लाख 20 लाख केस आ गए, लेकिन वहाँ के लोग लाख नहीं बोलते। वहाँ जो रह रहे हैं वो लोग क्या बोलेंगे, मिलियन बोलेंगे, इतने मिलियन मरीज हो गए। तो आपने सुना तो दोनों होगा, लेकिन आप इसका मतलब नहीं जानते हो ना। तो आज मैं वही आपको बताने वाला हूँ, पूरा एंड तक देखना। एक छोटा सा मैं आपको एग्जाम्पल दिखा दूँ। जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो PVR study का लोगो दिख रहा है ना, इसमें मैं दिखूँ या ना दिखूँ। अब आप देखो यहाँ पे PVR study Allahabad लिखा है सबसे ऊपर चैनल का नाम ना। उसके नीचे देखो, अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं, ध्यान से देखो, आपको सिर्फ समझना है, तो लिखा है 265K subscriber ना। अगर आप यूट्यूब पे देखोगे वहाँ पे लिखा होगा 265K subscriber. तो साथियों ये के का मतलब क्या होता है हम आपको बताएं। जब सही सही में हम स्टार्टिंग में यूट्यूब पे वीडियो देखना शुरू किए थे तो हमें मतलब पता लगता था कि के का मतलब करोड़ होता है। तो मैं यही सोचता था कि जिस पे वीडियो पे के दिखे हम जाने कि उसको 1 करोड़ लोगों ने देखा या फिर 1 करोड़ लोगों ने सब्सक्राइब किया है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए मैं आज आपको इसकी पूरी सच्चाई बताता हूँ, ईमानदारी से इस क्लास को पूरा एंड तक देखना, बीच में कहीं भी आपको जाना नहीं है। देखिए यहाँ पे समझिए, जैसे मान लीजिए कि मैंने नंबर लिखा, तो आप कहोगे हाँ भाई इसमें तो कोई बड़ी बात है नहीं, इसको तो आप पढ़ ही लोगे। दोनों एक ही में पढ़ना होगा, कॉमन एक प्रकार से, ठीक है। Indian और international number system दोनों कॉमन एक में पढ़ना होगा। तो पहले हम साधारणतः बात कर लेते हैं हम लोग की बोलचाल भाषा वाली। हाँ, ये जो मैंने के वाला बात किया उसको पहले बता दूं तब समझो। अगर 100 के लिखा है भैया, इसका मतलब है 1 लाख, ठीक है। इसका मतलब ये मत समझना 100 करोड़, नहीं, अगर कहीं करोड़ की बात आएगी तो उसको सी से डिनोट करते हैं, के से नहीं होता है। तो आप ऐसे समझो, अभी मैं सारी बात स्टेप बाय स्टेप आपको समझाऊंगा, आप समझने की बस कोशिश करो। देखो इधर साइड में आप लोग इसको तो हम लोग परिचित हैं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार ऐसे गिन करके ना, हाँ जानते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, जैसे इधर साइड में आपको दिख रहा है, ठीक है, इधर ऊपर साइड में मैं कुछ बड़ी गिनती लिखता हूँ, जैसे मान लो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, 10,000, लाख, 10 लाख, करोड़, 10 करोड़, अरब। मान लो कि हम इसको अरब तक लिखते हैं, चलो ठीक है, 4 4 8 2 10 गिनती तक ना, अरब तक है ना। अब इसे आप यहाँ पे समझने की कोशिश करो भाई, समझो आप लोग, हाँ समझो, क्या बताने वाले हैं उसको समझो। अब इसको हम क्या पढ़ेंगे, दोनों लैंग्वेज में हम बात करेंगे। अब ये मत कहना कि आप ऐसे काहे बता रहे हो, यहाँ पे Indian और इंटरनेशनल दोनों नंबर सिस्टम की बात हो रही है। क्लास को पूरा देखना है आपको, जाना नहीं बीच में, नहीं तो कहीं भाग जाओ, हाँ निकल नहीं लेना। चलो देखो समझो, पीछे साइड से हम लोग गिनना शुरू करेंगे। कहाँ से? पीछे साइड से। तो डियर स्टूडेंट्स, हम लोग इसे क्या गिनते हैं? इकाई। क्या गिनते हैं आप लोग लिख लो, चाहे तो लिखना चाहो तो इकाई, फिर उसके आगे क्या आएगा? दहाई, फिर उसके आगे सैकड़ा, ऐसे हो। क्योंकि हमें यहाँ पे टाइम भी बचाना है इसलिए हमें आपको जल्दी दिखाना होगा। तो आप स्क्रीन देखो, अब यहाँ पे मैंने लिख दिया है, आप इसको पूरा एक तरफ से ganit समझो। देखो यहाँ पे चलते हैं भैया, अगर हम यहाँ पर सिंपल में लिख दें 158 तो आप सभी कहोगे गुरुजी तो 158 लिखा है, इंग्लिश मीडियम में बोलोगे 158 लिखा है। हाँ, अगर मैंने एम एक आध दो और लटका दिया आगे पीछे तो आप इसको तब भी पढ़ लोगे, पढ़ लोगे ना। इसको कहेंगे 5,15,891। लेकिन ये जो हम लैंग्वेज यूज कर रहे हैं ये क्या है? ये indian number system है, ठीक है, indian number system है। पहले इनके दादा के बारे में बात कर लेते हैं, जो ऊपर इनका पूर्वज इनके नियम बना के गए उसको समझिए, ठीक है। देखिए साथियों, यहाँ पर हमने कितने अंक की गिनती लिखा है, पहले आप गिन के बताओ मुझे कितने अंक की है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11। भैया इससे बड़ी तो हमारे समझ से गिनती का कभी कोई काम नहीं लगता है, ठीक है। आप अरबपति हो जाओगे तब भी काम नहीं लगेगा जल्दी से, तो इसके आगे हम नहीं बताने वाले हैं। प्रायः लोग यहीं तक गिनते हैं क्योंकि हमारे जो विश्व की जनसंख्या है देशों की वो यहीं तक पहुंची है अभी, इसके आगे पॉपुलेशन नहीं पहुंची है भैया, समझो। तब बात करते हैं, हम लोग की लैंग्वेज में इकाई गिनते हैं, फिर दहाई, फिर सैकड़ा, फिर हजार, फिर 10,000, फिर लाख, फिर 10 लाख, फिर करोड़, फिर 10 करोड़, फिर अरब, फिर 10 अरब। इसके आगे मानते हैं खरब, ठीक है, वहाँ पे हम अभी बात नहीं करेंगे। लेकिन अगर इंटरनेशनल लैंग्वेज सिस्टम में बात करें, देखो हम दोनों एक साथ में इसलिए पढ़ रहे हैं जिससे आपको अंतर समझ में आए, ठीक है, अंतर समझोगे तो आपको आ जाएगा। अगर इंटरनेशनल लैंग्वेज में हम बात करें तो ones, tens, hundred, thousand, 10,000, 100,000, उसके बाद फिर मिलियन, 10 मिलियन, 100 मिलियन, और फिर बिलियन और 10 बिलियन। आप लोगों को इसको मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में भी बता सकता हूँ। देखो मतलब ऐसे समझ लो, ये तो मैंने शुद्ध हिंदी लिखा है, जो लोग इंग्लिश में बोलते हैं जैसे 1,58,000 वगैरह ना, तो ये चीज़ें कॉमन होती हैं हम लोग के लैंग्वेज में, यहाँ तक लगभग 10,000 तक कॉमन होती हैं, ठीक है भाई। देखो हम तो इसको हिंदी में लिखे हैं, हम भी तो इसको इंग्लिश में लिख सकते हैं। तो इसको इकाई को बोलते हैं इंग्लिश में वंस, दहाई को क्या बोलते हैं बच्चा, दहाई को टेंस बोलते हैं। इसको 100, सैकड़ा को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, इसको 100 बोलते हैं। हम लोग के लैंग्वेज में भी यही बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, 100। आप स्पेलिंग लिख लेना जानते हो। इसको 1000 बोलेंगे, TH लिख लो शॉर्टकट में 1000। आप कहोगे फिर तब तो कोई अंतर ही नहीं हो रहा है, आप इंटरनेशनल लैंग्वेज सिस्टम में भी वही बता रहे हो, Indian में भी वही बता रहे हो। नीचे जो मैंने लिखा है ये सब indian number system है, ऊपर जो लिखा है वो इंटरनेशनल लैंग्वेज से मतलब है, ठीक है। तो समझो ये हिंदी भाषा में नीचे लिखा है और इसकी इंग्लिश भी होती है। अब इंग्लिश और हिंदी इसको दोनों में लिख रहा हूँ, और जो इंटरनेशनल लैंग्वेज है उसको हम हिंदी में नहीं लिख रहे हैं, सिर्फ इंग्लिश में है। अब समझिए ये 100 हो गया ना, उसके बाद 1000, उसके बाद ये क्या होता भैया 10,000, 10,000 TH, ठीक है, ये TTH 10,000। यहाँ तक तो गलीमत है, यहाँ तक तो 10,000 इधर भी है, और अगर तुम ऊपर साइड में जाओगे तो यहाँ पे 10,000 है, बराबर है ना। लेकिन हमारे यहाँ क्या होता भैया, यहाँ से क्या शुरू हो जाता है, लाख, या यहाँ पे है ना लाख। इसको मैं यहाँ से एरो बना के लाता हूँ यहाँ नीचे दिखाने के लिए, क्योंकि ऊपर जगह नहीं है समझना, ठीक है। ये एरो समझो कहाँ से निकला, यहाँ से, ये लाख वाला, ठीक है। अब यहाँ पर हिंदी में हम अगर पढ़ेंगे भैया तब ये क्या हो गया, ये लाख में आ गया। अब इसको तुम वो चीज़ नहीं बोलोगे जो उधर साइड में समझ रहे थे, ठीक है। अब इसको 100,000 नहीं बोलेंगे, अब हम इसको लाख बोलेंगे। क्या बोलेंगे, लाख। ये अंतर हो रहा है ना, यहाँ से, यहाँ से अंतर हो रहा है ना। indian number system में यही अंतर है। यहाँ से क्या हो गया, लाख, ऊपर क्या हो रहा था, 100,000, समझ गए ना। अब यहाँ तक मैं आपको समझा देता हूँ जहाँ तक मैंने ये बनाया है। इसके आगे हम बात करेंगे बाद में, पहले यहाँ तक आप लोग समझ लो। जैसे मान लो मैंने यहाँ पे गिनती लिखा, यहाँ पे समझो गिनती तो तुम छोड़ दो, जो ऊपर लिखी है उसी गिनती को पढ़ लेते हैं, ठीक है। देखो ये 5 लिखा है, 9 लिखा है, 3 लिखा है, 8 लिखा है, 1 लिखा है, 2 लिखा है ना। यहाँ 2 तक ही लाख पूरा हो रहा है, 2 तक ही लाख पूरा हो रहा है ना पीछे साइड से। तो चलो गिने, अगर हम इसको indian number system में बोलेंगे तो क्या पढ़ेंगे, 2,18,395। बोलो, बोलेंगे कि नहीं भाई, 2 से शुरू करो, indian number system में क्या पढ़ेंगे बाबू इसको? 2,18,395। लेकिन अगर इसे हम इंटरनेशनल लैंग्वेज सिस्टम में चलें तो क्या पढ़ेंगे, पता है क्या पढ़ेंगे? क्या पढ़ेंगे? देखो समझो, यहाँ पे लिखा है ना 100,000। 100,000 का मतलब ये है हम इसको एक 100 का एक प्रकार से ग्रुप बना के बोलेंगे। अगर 100 निकला, कुल मिला के सब कुछ तुम छोड़ दो, पीछे से इंटरनेशनल लैंग्वेज सिस्टम में 3-3 अंक पे कामा लगाते हैं, तो यहाँ पे देखो 3 अंक हो रहा है, यहाँ पे कामा लग जाएगा, यानी हमें इसे दो ही बार में बोलना है, बस इतना जान लो, एक बार में इतना बोलना, एक बार में इतना। इंटरनेशनल लैंग्वेज सिस्टम की ये मुख्य जो है वो अंतर है एक प्रकार से। हम इसको indian number system में पढ़ रहे थे तो 2 लाख अलग कर लिए, 18,000 अलग कर लिए, 395 अलग कर लिए, मतलब इसको हम 3 शब्द में बोल रहे थे ना, 2,18,395 बोल रहे थे ना, 2,18,395। लेकिन इंटरनेशनल लैंग्वेज सिस्टम में इसको हम दो वर्ड में बोलेंगे, वो क्या? 218,000, 218,000 मतलब 218,000। यानी इनके यहाँ जो हजार की गिनती होती है वो 100 के ऊपर भी होती है, ठीक है। हमारे यहाँ क्या होता है, 100,000 अगर हो गया तो कहते हैं नहीं अब 1 लाख, समझ रहे हो ना। अगर किसी के पास 100,000 रुपया हो गया तो कोई ये नहीं कहता 100,000 रुपया है, कहते हैं उसके पास 1 लाख रुपया है। जब तक उसके पास 90,000 है तब तक बोलेंगे भाई हमारे पास 90,000 रुपया है, हमारे पास 99,000 तक है तब तक 1000 बोलेंगे, अगर 99,000 रुपया है तब तक 1000 बोलेंगे, 99,000 है। लेकिन जैसे जैसे 1 लाख हुआ, मतलब 100,000 हुआ, वैसे वो पलट जाएगा। फिर हमारे indian number system में उसको क्या बोलते हैं, लाख बोलते हैं। क्या बोलेंगे कि हमारे यहाँ जो है हमारे पास 1 लाख रुपया है या 1 लाख लोग हैं, जो भी चीज़ कुछ भी हो। लेकिन इंटरनेशनल लैंग्वेज सिस्टम में यानी अमेरिका, चाइना, ब्रिटेन, जापान वगैरह में क्या बोलेंगे, 100,000। वैसे हिंदी में नहीं बोलते वो लोग, 100,000 बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, 100,000 या फिर 100,000, समझ रहे हो ना। तो इसको इंटरनेशनल लैंग्वेज सिस्टम में पढ़ेंगे 218,395। दो वर्ड में बोलेंगे, 200 मतलब दो बार में एक प्रकार से, या दो वर्ड जो भी तुम समझ लो। 218,000, 218,395। क्या बोला मैंने, 218,000 बोल रहा हूँ, 218,000 मतलब 218,000, 395, 395। यहाँ पे 1000 वर्ड नहीं आया, समझो यहाँ पर मैंने 1000 नहीं बोला, 395, 3 बोला, 100 बोला, 95। लेकिन यहाँ हम बोल रहे हैं 218,000 मतलब 218,000।
समझ रहे हो, 218,395, इस तरह से इसको इंटरनेशनल लैंग्वेज सिस्टम में समझेंगे। तो ये है Indian और इंटरनेशनल लैंग्वेज सिस्टम का एक छोटा सा जानकारी जो आप समझे। अभी आगे कहानी खत्म नहीं होती, पूरा पढ़ लो। बहुत से बच्चे बोल रहे थे जो पिछली क्लास में पढ़ाया गया था थोड़ा हल्के में पढ़ा दिया गया था, तो मैंने सोचा इसे अपडेट कर देता हूँ। टाइम तो बहुत हो रहा है, लेकिन फिर भी मुझे आपके लिए बहुत कुछ करना है। हाँ? आगे समझो। अब यहाँ तक लाख तक तो हम लोग समझ गए, लेकिन यहीं से अभी बात ख़त्म नहीं होती है। जैसे देखो, अब मैं आपको सब्सक्राइबर वाला जो दिखा रहा था उसको दिखा देता हूँ। यहाँ पर थोड़ा सा देखो आप लोग स्क्रीन पे भैया, कहाँ गया भाई, निकल जाए यार इमेज, ये है ना। देखो यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हो इमेज में, अब PVR study Allahabad channel के अगर आप देखो तो लिखा है 265K subscriber लिखा है ना, बोलो लिखा है। तो के का मतलब क्या है, यहाँ पर के का मतलब है 2,65,000, इसका ये मतलब है, ठीक है। अगर इसको इंटरनेशनल लैंग्वेज सिस्टम में पढ़ेंगे, अमेरिका वाले कहेंगे, यूके वाले, तो क्या बोलेंगे, कहेंगे 265K, वो लोग केवल के बोलेंगे, उतने में समझ जाएंगे। इसका एक अंतर थोड़ा सा और अच्छे से आप लोग समझो, इसमें थोड़ा कम अच्छे से डिसाइड हो रहा है, यहाँ से समझो। ये वीडियो देख रहे हो जहाँ पर टाइटल लिखा है अपराध एवं उन पर लगने वाली धाराएं। PVR study का एक मजाक मजाक में बनाया गया वीडियो था जो कि काफ़ी सीरियस हो गया, क्योंकि इस देश में इतना ज़्यादा क्राइम है कि क्राइम करने वाले लोग इसको देखते हैं, यहाँ तक कि पुलिस वाले भी इसको देखते हैं, इसमें से नॉलेज लेते हैं कि किस अपराध में कौन सी धारा लगती है। आप भी जा करके इसको देख सकते हो। बगल में देखो हमारे दिख रहा है ना, दिख रहा है ना, इधर साइड में देखो दिख रहा है ना, यहाँ पे लिखा है 2.8 M views, मतलब समझो यहाँ पे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ऐसा नहीं अपना व्यूज दिखा रहा हूँ, समझो 2.8 के एम व्यूज लिखा है ना बच्चा। यहाँ पर यम का मतलब क्या, मिलियन, क्या है, मिलियन। अब इसको मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ, मतलब पोस्टमार्टम करके मैं आपको दिखाता हूँ। देखो ये पोस्टमार्टम करके मैंने दिखाया, 2.8 एम जो दिख रहा था ना बच्चा, इसका मतलब यही है। देखो इधर साइड में तुम्हें दिख रहा है 28 45 250 व्यूज दिख रहा है कि नहीं? हाँ दिख रहा है ना, 28 45 250 ऐसा दिख रहा है, दिख रहा है ना कि नहीं दिख रहा है? जहाँ पर टाइटल लिखा है अपराध एवं उन पर लगने वाली धाराएं, उसके नीचे देखो, अगर तुम देखोगे तो दिख रहा है, इतना बेवकूफ़ नहीं हो कि मैं मारकर चला के दिखाऊं उस पर। 28 45 250 लिखा है ना। देखो इसमें तीन तीन अंक पे कामा लगा है कि नहीं? देखो 250 है फिर कामा है, 845 है उसके पहले कामा है, 2 है ना, है ना, समझ रहे हो? पीछे से कैसे गिनेंगे आप? अपनी स्क्रीन पे देखो, हमें मुंह मत, मेरा थोबड़ा मत देखो। चलो मैं अपने आप को छुपा लेता हूँ, अब तुम देखो। चलो स्क्रीन पे दिख रहा है तुम्हें 2 दिख रहा है, फिर कामा लगा है, फिर 8 दिख रहा है, फिर कामा लगा है, और सॉरी फिर 8 4 5 है, फिर कामा है, फिर 250 है। इसको ऐसे पढ़ेंगे 1 10 100 1000 10,000, फिर 100,000, फिर मिलियन। तब इसको पढ़ेंगे 2 मिलियन, हाँ क्या पढ़ेंगे, 2 मिलियन, ये तो बोलेंगे 845,250, समझ रहे हो ना? मतलब 8 मिलियन, ओ सॉरी 2 मिलियन और 845 हज़ार और 250, इसका ये मतलब हुआ। लेकिन हमारे अगर Indian number system में इसको पढ़ते तो क्या पढ़ते जानते हो? हमारे Indian number system में इसको पढ़ते तो ऐसे पढ़ते, पहली बात तो पीछे से कामा दो दो अंक पे हम लोग लगाते हैं, ठीक है, दो दो अंक पे, तो क्या होगा, इकाई दहाई सैकड़ा हजार 10,000 लाख 10 लाख। तो हम लोग क्या पढ़ते हैं इसको, हम लोग पहले से शुरू से स्टार्टिंग से कामा लगाते हैं, 28,45,250। समझ रहे हो? हम लोग अपनी लैंग्वेज में इसको पढ़ेंगे 28,45,250। आप समझ पाए ना हमारी बात, समझ पाए ना? थोड़ा सा टिपिकल आपको मतलब टफ टाइप का लग रहा होगा, अजीब टाइप का ना, लेकिन ये अंतर होता है Indian और international number system में। अभी मैं और आगे आपको पढ़ाऊंगा तो क्लियर हो जाएगा, अभी आप बिल्कुल भी टेंशन मत लो, अभी इसमें बहुत कुछ आपको पढ़ाना है ना, डिटेल में पढ़ाऊंगा तो सब क्लियर हो जाएगा, सब निकल जाएगा बाहर, कोई प्रकार की दिक्कत नहीं है। चलो तो इसको मैं हटाता हूँ, साइड करता हूँ। अब आप लोग आगे देखो क्या कहानी है उसको समझो। ठीक है, चलो तो स्क्रीन पे आ जाओ। यहाँ पे दिख रहा है आपको क्या लिखा है भाई, लाख तक हो गया, लाख के ऊपर आगे बढ़ते हैं। लाख के आगे अगर आप देखो तो हिंदी में हम लोग क्या समझ रहे हैं, 10 लाख ना। देखो लाख के आगे क्या है, 10 लाख लिखा है ना। फिर लेकिन जो 10 लाख है वो क्या है, यम है, मिलियन है ना। यहाँ से ये समझो भैया कि 1 मिलियन में 10 लाख होता है, ये चीज़ अपने दिमाग में रख लो आज से। समझ में आ रहा कुछ कि 1 मिलियन मतलब 10 लाख, यानी हमें PVR study में 1 मिलियन सब्सक्राइबर चाहिए तो 1 मिलियन सब्सक्राइबर का मतलब 10 लाख चाहिए, यानी अभी लगभग 3 लाख होने वाले हैं, 7 लाख और सब्सक्राइबर हो जाएं तो हमारे PVR study में, आपके अपने PVR study में 1 मिलियन सब्सक्राइबर हो जाएंगे। मतलब समझ में आया आपको? मैं YouTube subscriber और व्यूज की बात इसमें क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि ये आपका एक एग्जाम्पल है दिखाने लायक, जिसमें तुम जाके खुद भी देख सकते हो। समझ रहे हो ना? किसी वीडियो में ऊपर से देखोगे दिखेगा 2.8 M view है, अगर उसका डिस्क्रिप्शन देखोगे तो उसमें ओपन करके दिखाता है कितना कितना गिनती ना अलग अलग। हाँ, तो ये होता है। आगे बात करें, अगर ये 10 लाख हो गया, उसके आगे 10 लाख, 10 लाख का मतलब मिलियन, फिर करोड़, जिसे हम लोग करोड़ बोलते हैं उसे 10 मिलियन कहा जाता है। मतलब समझ रहे हो? अगर कहा जाए कि भैया अब वित्त मंत्री जी ने 1 करोड़ रुपए का बजट ऐलान किया, हाँ 1 करोड़, मान लीजिए शिक्षा व्यवस्था के लिए 1 करोड़ का बजट आया, मैं कोई सही घटना नहीं बता रहा हूँ, एक आपको एग्जाम्पल समझने के लिए बता रहा हूँ। अगर शिक्षा व्यवस्था के लिए भारत देश में 1 करोड़ का बजट आता है तो इसका मतलब 10 मिलियन का आया। कितने का आया? 10 मिलियन का। कुछ बुझा उझा रहा है ना? 1 करोड़ का बजट अगर आता है, या 1 करोड़ रुपया, या 1 करोड़ आदमी, या 1 करोड़ कुछ भी की बात करो किसी भी चीज़ की, तो 1 करोड़ का मतलब क्या? 10 मिलियन।
समझ रहे हो, समझ रहे हो ना? अगर कहीं 10 करोड़ की बात होती है, यहाँ पे समझो 10 करोड़, तो भैया 10 करोड़ का मतलब यहाँ पे देखो HM लिखा है ना, HM का मतलब HMT घड़ी नहीं, HM का मतलब 100 मिलियन। यानी अगर बात किया जाए कि भैया भारत में इस वैश्विक महामारी से निपटने के लिए भारत सरकार ने 10 करोड़ रुपए का फंड जारी किया है, तो 10 करोड़ का फंड जारी करने का मतलब है क्या? 100 मिलियन रुपए, 100 मिलियन। international number system मतलब में बात करेंगे, अमेरिका वाले इसको ये ऐसे छापेंगे कि India has been issued 100 million rupees for this वगैरह वगैरह। मुझे इंग्लिश नहीं आती, आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। हाँ, तो यानी इंटरनेशनल लैंग्वेज सिस्टम में इसको इस तरह से पढ़ेंगे, जो इंटरनेशनल हेडलाइन बनेगी, आप the Hindu newspaper पढ़ते हो तो उसमें ये 10 करोड़ नहीं लिखेंगे, वो लोग मिलियन में लिखेंगे। लेकिन हाँ, हमारे इंडिया में छपता है, हमारे इंडिया के लोग पढ़ते हैं, इसलिए द हिंदू में अगर आप देखोगे तो वहाँ पे आपको करोड़ दिख सकता है, मिलियन कम ही दिखेगा, क्योंकि वो Indian का न्यूज़पेपर है। अगर आप कोई इंटरनेशनल वाला देखो या कोई इंटरनेशनल वेबसाइट देखो, जैसे अब यूट्यूब ले लो, यूट्यूब एक इंटरनेशनल वेबसाइट है, मतलब ये अमेरिका की कंपनी है यूट्यूब ना, अमेरिका का क्या है वेबसाइट है, अमेरिका का ऐप है, गूगल भी अमेरिका का है, तो इस वजह से ये लोग क्या लिखते हैं, मिलियन में लिखते हैं। वहीं तुम अगर बात करो उसकी, क्या बोलते हैं, भारत की जितनी भी कोई भी वेबसाइट है, सरकारी वेबसाइट पे अगर आप जाओ तो वहाँ पे कोई आंकड़ा अगर देखोगे आप तो उसमें मिलियन में नहीं दिखेगा आपको, करोड़ में दिखेगा। हाँ, क्योंकि हम लोग की Indian की जो नंबर सिस्टम पद्धति है वो अलग है। लेकिन जो हम लोग कोई बड़ा काम इंटरनेट पे करते हैं कुछ भी, तो वो इंटरनेशनल लैंग्वेज सिस्टम में ही करते हैं, क्योंकि हमें वो चीज़ आना चाहिए। ठीक है, समझ गए। तो 10 करोड़ का मतलब होता है क्या, 100 मिलियन। उसके आगे अगर हम बात करें भैया अरब, अरब जो बोलते हैं ना अरब, आप देखोगे 1 बिलियन सब्सक्राइबर बहुत कम ही मिलेंगे किसी चैनल पे, नाम मात्र के कुछ गेमिंग चैनल हैं जिनके बिलियन सब्सक्राइबर हैं, क्योंकि उसको हर कोई गेम खेलता है। हमारे इंडिया में तो बूढ़े लोग नहीं खेलते हैं, लेकिन दूसरे देशों में बूढ़े लोग भी गेम खेलते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, हाँ, क्योंकि उनकी ज़िंदगी उसी में होती है। तो 1 अरब का मतलब जानते हो, 1 अरब का मतलब 1 बिलियन, 1 अरब का मतलब 1 बिलियन। अभी तक हम लोग जब छोटे छोटे थे ना, तो ये करोड़ और लाख करोड़ तो जानते थे, लेकिन हम लोग मिलियन बिलियन नहीं सुने थे। तो अगर कहीं न्यूज़ में या कहीं हम लोग सुनते थे तो हमें ऐसा लगता था कि दुनिया की सबसे बड़ी गिनती मिलियन बिलियन है। कहते हैं मिलियन बिलियन, अरे मिलियन बिलियन कोई कहीं आसमान का वो नहीं है। हाँ, मिलियन का मतलब क्या है भाई, मिलियन की औकात हमारे करोड़ के बराबर है। ये देखो, मिलियन की औकात क्या हमारे करोड़ के बराबर है। लेकिन हमें ऐसा लगता था, अगर आप नहीं जानते थे तो आपको अभी अभी तक ऐसा ही लगता रहा होगा कि अगर कहीं मिलियन की बात हो रही, बिलियन की बात हो रही, इसका मतलब बहुत ज़्यादा की बात हो रही। नहीं, अगर बिलियन की बात करें तो हाँ ज़्यादा है, क्योंकि वो अरब में चला जाता है। लेकिन अगर मिलियन की बात करें तो भैया वो करोड़ में ही है। समझ रहे हो ना?
आपको समझ में आ रहा ना? ये तो मैं आपको थ्योरी पढ़ा रहा हूँ, अभी इस पर कुछ क्वेश्चन बहुत सारे करेंगे। अगर हम लोग क्वेश्चन करने का मतलब नंबर देंगे आपको, दोनों number system में लिखना होगा, तब आपका कुछ ज़्यादा क्लियर होगा। इसमें थोड़ा कम समझ में आ रहा होगा ना, क्योंकि ये कहानी टाइप का है। लेकिन अगर ये कहानी समझ लोगे तभी आप क्वेश्चन कर पाओगे, समझ रहे हो ना? तो अब कुछ क्वेश्चन पे चलते हैं। आप क्वेश्चन देखो आप सभी, चलो क्वेश्चन करवाते हैं। ये कहानी आप समझ गए ना? अगर 1 बिलियन की बात करें मतलब 1 अरब, अगर 10 बिलियन, 10 बिलियन मतलब 10 अरब, ठीक है। तो चलिए अब इसके कुछ क्वेश्चंस हम लोग कर लेते हैं।